युनिफर्म सिविल कोड नी जोगवाई राज्य करसे येवू अनुचे चुम्बालिसमा भंधारण अस्तित्वमा आव्यू त्यार थी छे आ माटेना किटलाक केसिस विद्याधी मित्रों मने या केवानू मान थासे सौधी प्लों केस वंवाध करू तो सायब आनुबेगउं वर्सिस एहमद खान नों केसचे जे ंगणी सौपांचियासी मा अस्तित्वमा आव्यो अव्यो愉 आ केस नी वीगतों मां जो आपने बहु डीटेल मां जे ये पन भरन पोशन नो प्रशन हतो तो ओगणी सो पंज्यासी मां आ केस आवयो ए समय दर्म्यान मां CRPC नी कलम 125 जे भरन पोशन ने लगती छे ए कलम नो उप्योग करी अने साब आनू बेगा में पोता ना पती पासे छ जोगवईनी वाद थाई त्यारे एने एवु करी दिदू पोते मुस्लिम जे अने इदत समय दर्म्यान नो भरन पोशन करी दिदू होवा थी हवे एनी भरन पोशन नी कोई जवाबदारी रहती नथी एल्लिया अहिया ए प्रश्ना उपसी था ओके CRPC कलम 125 शू मुस्लिम स् पाची ते स्त्री माटे नी कुई जवाबदारी छे के नहीं आजे लगन जीवन ना आठ्ख्यावी स्वसबाद ए स्त्री क्यां जाई भरन पोशन मेडवा माटे तो ओगण्यान सो पंच्यासी मां आ परीश सिती मां भरन पोशन तो नकी थाई उपण ए समय पण सुप्रीम कोटे राज्याने संसदने आ युनिफोर्म सिविल कोड गणवा माटे नी फरच पाड़ी ए पची मुस्लिम स्त्रीयों ना छुटा चेडाना हको ना रक्षन अंगे नो काईदो अस्तितों मां आवे ओके जे मात्र मुस्लिम स्त्रीयों ने लागू पड़े ए पची नू ब उद्दगल नामनी एना समक्स एक प्रच्णा उपसी थायो के मीरा मातूर करी ने एक स्त्री होय चे एने एना पती साते हिंदू बने हिंदू है लगना करया लगना जीवन दी त्रान भाड़क को थाया अने त्यार बाद तेना पती ए सुनीता नामनी सुनीता उर्फे फात पत्नी पासे पाच्वावे अगड़ एने हिंदू होवा चता एने मुस्लिम धर्मांगी कारी ने ब्जा लगना करया शल्लाम उद्दगल ज्यारे आना संदर्मा अधालत मा जाये चे त्यारे ए समाये प्रश्ना एज उपस्ति थायो के अहिंदू स्त्री मुस्त्री लेखने Dumas dark side अंगीकार करें पाके मिलकत दंग吸 दिखावची या लिखने o मिलकतना संधर्म मा वार्षा नी मागनी करें तो ए संवय सम्लिम थर्म Double पुरूस् . जेने मुस्लिम धर्मां अंगीकार करें ओंडियों, तक ट्यूर्पनी देहिश history और, पतनी छे हिंदू पती साथे लगना करें चे आने लगना बाद हिंदू नी जे मिलक चे ए मुस्लिम स्तीना बालक ने मलके कें तो अहिए आगर अदालत नी पासे एभी परिस्तिती सर जाई के कया काईदा हेटर आ अंगेनु जजमेंट आपफू अहिए प्राशना ए थाई के जो मिद्रों विर्याधी मिद्रों के कोईपण पूरूस के जे मुस्लिम धर्मा अंगीकार करी अने लगना करें चे तो तेना कारणे एक तो आईपीसी सेक्षन 494 हेटर ए द्वी पतनी त्वना गुना माटे जवाबदार बने जे अने बीजी ब अटूट बंदन धर्मा बदलवाथी तुट्टू नथी एटले अहिए आगड मुस्लिम स्त्री अने हिंदू स्त्री माटे प्राशना ए थाई चे के पूरूस बन्ने नो पती एकज छे एक समय हिंदू होई चे एक समय मुस्लिम होई चे तो आवी परिस्तिती न सर जाए ए समय पण 1905 मां फरी थी संसद ने युनिफर्म सिविल कोड गडवानी फर्माईस करेली ते समय पण आ ना थायू एपाजी 2001 मां डैनियल लतिफी ना जजमेंट मां पण फरी थी आग प्राशना उपस्तित थायो अने एमां मुस्लिम स्त्री होई चे अने मुस्लिम स्त्री मा डैनियल लतिफी ना जजमेंट मां खुबज सरस अमां इंटरप्रेटेशन करवा मां आवियू चे के मुस्लिम स्त्री हो माटे जे भरण पोशन नी जुगवाई चे के इदधत मुदत दर्म्यान मां करवू एनू इंटरप्रेटेशन सुप्रीम कोडे एटलू सरस कर्यू जणावियू के इदधत मुदत समय दर्म्यान मां जे बे मैना के त्रण मैना जे समय गाड़ों छे ए समय गाड़ा दर्म्यान मां पूदी जिन्दगीनों भरण पोशन ए पुरुसे ते स्त्रीने आपी दे उबले महर नी रकम चुकवाई होई के न होई ए पाची बे हजार त्रण मां पण फरी थी प्रश्णा उपस्ती थहेलो मित्रों यहां अगर समय नों अब्बावा वाती विगते वदू चलचा न करता यूनिफर्म सिविल कोड नी मांगणी वारम वार थहेली जे वारम वार सुप्रीम कोडे संसद ने आ आंगे काईदो घड़वानी वात क परिस्तिती क्यारे एवी आवे चे के एक पक्स हा पाड़े जे त्यारे बीजो पक्स ना पाड़े चे अने कोई पन काराणों सर एनी पाचर नू रीजन गमेते होई पन यूनिफर्म सिविल कोड आज सुधी अस्तित्वमा आवे नदी जो ए घड़ाई तो दरेक धर्मनी स त्रियो माड़े अने लगना वार्षाधिकार चुटाचेडा दत्तक विदान वगेरे माड़े एक यूनिफर्म सिविल कोड अस्तित्वमा आवे जिना थी बधाने लाग था इतले अमार्दसक सिद्धान्तों ने एक काईदानों स्वरुपापवामा आवे एवो आ जनावामा आवेलू छे अनुचेत पिस्तालिस मीजे आपड़ी अनुचे छे ए बालको माटे मफत अने फरजिया सिक्षन माटे नी जोगोई करवामा आविली छे जे आपड़े अगाव मना चर्चा करी के उननिक रिष्णन वर्सिस स्टेट ओफ अंध्रपरदेश ओगनि जे अनुचे जाती अनुचे जन जाती अन्य नबड़ा वर्गों ना सेक्षनिक अने आर्थिक हीतो नी उन्नती माटे नी जोगोई करवी आना माटेनु मांडल कमिशन नुचेश उनिसो तानु माजी बनेलो ओ ज्ञाणितो छे पाण समयना अबावे अपड़े नी विगत चर्चा करी शाकी अनुथी आर्टिकल 47 जे शूर्तालिस्म अनुचेद ए पोशन नुच्तार अने जीवन धोण उन्चु लावानी अने जाहेर आरवग्यानु सुधर्वानी राज्यनी फरत्चे 48 मी जे कलम छे ए खेती अने डोरू उच्छे रंगे विवस्ता करवानी वाच्छे कदल खाना उपर प्रतिबंद ए एमा मुखवानी वाच्छे पर्यावर्ण नी सुधर्णा अने जंगल त्यमाज वन्य जीवो नी सला मतिनू रक्षन ए अनुच्छे अड़तालीश ए छे एमा पर्यावर्ण सुरक्षा धारो पन बनेलो छे वन्य जीवो सरक्षन धारो बनेलो छे पशी जे अनुच्छे ओगन पचास चे ए समारको ने राष्टिय अगत्य धरावता स्थलो अने जे पदार दो छे एमनू रक्षन करवानी वाच्छे अने पच्छास मी जे कलम चे ए नियायत अंत्रनू कारो बारती विभाजन करवानी वाच्छे अने अनुच्छे एकावन ए आंताराष्टिय सांती अने सलामती ने उन्नाती नी वाच्छे तो मित्रो आ जी अपड़े चर्चा करी ए राजनितीना मार्दसक सिध्धान्तो पाचरती थोड़ीक चर्चा माटे पूर्तो अवकास समयना भावे आपने रहोनों थी पहुँज वीगते चर्चा आना वीशे करी सकायम छे तो राजनितीना मार्दसक सिध्धान्तो पाचरती ने मुढभूत अधिकारो बच्चे जे तफावत छे क्या बने वचे संगर्ष थे तो एना वीशे हुँँ तमने चोकस कही शकू के मिध्यर्दी मित्रो जे मुढभूत अधिकारो छे ए नकारत्वक स्वरूप माँ छे त्यार इन नेगेटिव फांस फंडामेंटल राइट्स आर इन नेगेटिव फांस काण के राज्ये माटे अमूक न करवा माटे नू सुचन करे छे एमा राज्यकिये स्वतनतरतानी वाद छे और राज्ये आम आम करवानू नहीं राज्ये माटे प्रतीबंदग जोगवाईयोनी वाद ए विभाग त्रणमा करवा मावेली छे जारे विभाग चार छे ए हका आत्मक छे fundamental rights are negative form but at the same time directive principle of the state policy are in positive forms ए राज्ये माटे direction पूरिबाड़े छे ए राज्ये माटे दिवा दांडी छे के राज्ये पोता नी जीकी प्रकार नी निती घड़ छे ए निती घड़तर मां और राज्य निती ना मार्दैसक सिधान्तों ने ध्यानमा राक्षे एले हकारात्मक छे ए व्यक्तिनों आर मार्दैसक सिधान्तों ना भंग बदल अध्यालत मा आपने जही शकता न थी आर बने दे में डिफरेंस बिट्वीन फंडामेंटर राइट्स और डिरेक्टि प्रिंसिपल अब दी स्टेट पॉलिशी विद्यांती मीत्रों एक वार्द ध्यान दोरू छु के मुर्पूत अ अधिकारों ना भंग मांटे आपने अधालत मां जही शक्ये चे पन राज्यनितीना मार्दासक सिधान्तों ना भंग बदल अध्यान मा जही शक्ये सिधै सिधा JEFF द्यानमा राखी ने जहारे कोई पण काईदों घडवा मां आवेलो होई अने काईदा किया स्वरूप आपी दे देलू होई त्यारे ए स्वरूपने द्यानमा राखी अने ए काईदा नी जहे जोगवाईयोचे एना भंग बदल चोकस पणे आपने आदालत मां जहे शके जे बीजु के कोई पण मुर्भूत अधिकारों नू भंग थायलो होई तो ए मुर्भूत अधिकारों ना भंग बदल ज्यारे अधालत मा जवामा आवे त्यारे मार्दर्सक सिद्धानतों ने पण ध्यानमा लेवामा आवे चे अने मार्दर्सक सिद्धानतों ना अमल माटे अधिकारों नुपन हनन थाई अने ए बाबद अदालत पन घणाबदा केस मा प्रस्तापीत करी चुकेली चे अने ए ध्यानमा लाइनेज मुर्भूत अधिकारों थी राजकी आजादी प्राप्त थाई चे अने मागदसक सिद्धान तो थी आर्थिक अने सामाजिक सल्लामाती अने एना आदर्शो प्रस्तापीत थाई चे एटले महरी द्रश्तिये कोई चडियाता नाथी संगर्स अस्तितों मा आवे त्यारे चोकस पेलानों न्याईक स्वरूप चे एटले एने ध्यानमालाई शकाई पन अहिंगर एक बीजाना पूरक चे बनने वगर राज्यनों सं जाती मीत्रों अहिं आगल मुल्बुत फरजो नो उल्ले खापडे करी देए जे बौज अगत्यनी वात चे के ओगणीस अपड़ो जहारे बंधारन अस्तितों मावी ओगणीसों पचास थी ओगणीसों च्वाक्तेर सुधी जे महत्वनु काम करवानू रही गयोतु एचे म अधेशो ने ध्यानमा लई अने अपड़े एनने पण मुल्बुत अधिकारों मा स्थाना प्यू छे रश्याना बंधारन माथी मुल्बुत फरजो ने अपड़े स्विकारेली चे तो ए मुल्बुत फरजो अपड़े अनूछे 51A हेठाड जोई तो सवुती पैली मुल्ब प्रेणा आपनार उच्य आधर सोने रदै मा संघरवानू आने तेने अनुसरवाणी एपची जह चे के भारत ना सारवभुमत्व एकता औने अखंदित्तानू समर्थन करवानी आनि तेनू रक्षण करवानी देश नू रक्षण करवानी आने राष्ट्रिय सेवाबजावा अने भात्रुभावनी भावना केड़वानी अने स्त्रियोंना गवरवने हानी कारक व्यवारोंनो त्याग करवानी अपड़ी मुल्बुत फरजचे अपड़ी संयोजित संस्कृतीना सम्रुद वार्साने सन्मानवानी तथा तेनू रक्षन करवानी अपड़ी अगत्यनी अनो सरोवरो नदियो वन्य प्राणी सहीत कुद्रती पर्यावरनू रक्षन करवानी अने तेनी सुधार्णा करवानी अने जीवो प्रत्य अनुकंपा दर्शावानी अपड़ी फरज छे आ मुल्बुत फरजो ए बौज अगत्यनी चे वैग्नानिक मानस मानवतावाद अने जीग्नासा वृत्ती तथा सुधार्वाद नी मुल्बुत फरज छे आपड़ी ए सिवाय जाहिर मिलकतनों रक्षन करवानी अने हिंसानों त्याग करवानी अपड़ी फरज छे अने छेली अने अगत्यनी फरज छे ते राश्ट्र पुरुशार्थ अने सिद्धी ना उच पीता के पाल्याना वाली होई तेनी तेमना छथी चौद वर्ष वच्चे ना बालक के यथा प्रसंग पाल्याने शिक्षनी तकोनी जोगवाई करवानी अपड़ी मुल्बुत फरज छे अने जी मुल्बुत फरज छे एक बीजा साथे को रिलेटेर छे अने कोई पन स्था अने जी मुल्बुत फरज जोने समझा छिए ताइम फूरो थाए जे मित्रो अहिए बाईसेक उच्च कमिश्नल विभाग अने बाईसेक ना तमाम अधिकारियों नो अने पुरुई साहिब अभार व्यक्त करिये चे आपने मलीने बालको विद्यार्थी मित्रो खुब खु कि जाए धन्यवाद